सुप्रभात और आपका स्वागत है Shantikunj Online Classes में। बच्चों, हमने इसमें हमारे चारों ओर की वायु यानी एयर अराउंड अस इस चैप्टर की रीडिंग कर ली है। आज हम इसके प्रश्न उत्तरी करेंगे। मैं इन प्रश्नों के उत्तर आपको किताब में ही दूँगी, इसीलिए ध्यान से पूरा वीडियो देखें। हमारा पहला प्रश्न है, हवा क्या है? आप इसके संगठन में क्या से क्या समझते हैं? पहले प्रश्न के उत्तर के लिए आप पेज वन वन एटीन पर आएँ। जो हवा हम सांस के साथ ग्रहण करते हैं वह गैसों का एक मिश्रण है। इसके बाद आप यहाँ से लिखें, इसमें करीब 78% नाइट्रोजन, 21% ऑक्सीजन, 0.9% अक्रिय गैसें, 0.03% कार्बन डाइऑक्साइड तथा जलवाष्प, धूलकण एवं अन्य गैसें अत्यल्प मात्रा में विद्यमान हैं। आइए अब दूसरा प्रश्न देखते हैं। आप कैसे प्रमाणित करेंगे कि हवा स्थान घेरती है? पेज नंबर 119 पर देखें क्रियाकलाप। यहाँ से लिखना शुरू करें। एक खाली बोतल लीजिए। अब खुले मुंह की बोतल को पानी में डुबाइए। आप बोतल के मुंह में मुंह से बुलबुला निकलते हुए देखेंगे। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बोतल के अंदर हवा भरी थी जो बोतल में पानी भरने पर बाहर निकलती है। टेढ़ा करने से पहले इसमें पानी नहीं घुसा क्योंकि इसके अंदर पूरी जगह हवा भरी हुई थी, किंतु ज्यों ही आप बोतल को टेढ़ा करते हैं आप खुले मुंह से बाहर हवा खुले मुंह से बाहर निकलने लगती है तथा पानी अंदर प्रवेश करने लगता है। इससे यह सिद्ध होता है कि हवा जगह घेरती है। प्रश्न नंबर तीन में कहा है, आप हवा की उपस्थिति का अनुभव कैसे कर सकते हैं? इसका उत्तर पेज नंबर 118 पर है। आप यहाँ से लिखें, एक पिन वाली घिरनी बना लीजिए। इसके डंडे को पकड़कर खुले स्थान पर रखिए, फिर बंद कमरे में जिसमें कि पंखा बंद हो रखिए, इसे थोड़ा आगे पीछे कीजिए। दोनों स्थितियों में अवलोकन कीजिए। आप पाएंगे कि एक घिरनी खुले क्षेत्र में स्वतंत्र स्वतंत्रता पूर्वक घूमती है। एक बंद कमरे में हवा गतिशील नहीं रहती है जिसमें कि पंखा भी बंद हो, अतः गिरनी भी की पंखुड़ियाँ नहीं घूम पाती हैं। प्रश्न नंबर चार है, जमीन के नीचे रहने वाले जीव कैसे सांस लेते हैं? पेज नंबर 119 पे देखिए। जमीन के अंदर रहने वाले जंतु मिट्टी के कणों के बीच में उपस्थित वायु का आदान प्रदान करके सांस लेते हैं। यह हमारा प्रश्न नंबर चार का उत्तर है।
प्रश्न नंबर पाँच है, जब वर्षा होती है तो केचुए मिट्टी से बाहर क्यों आते हैं? प्रश्न नंबर पाँच का उत्तर पेज नंबर उन्नीस पर देखें। केचुआ मिट्टी की ऊपरी परत में बिल बनाकर रहता है। वह मिट्टी में उपस्थित हवा को अपने त्वचा द्वारा सांस लेता है। वह हवा को आसानी से आने जाने के लिए मिट्टी में बिल बनाता है। वर्षा के कारण उसके बिल में पानी भर जाता है और ऑक्सीजन न मिलने से उसके श्वासन में समस्या उत्पन्न हो जाती है। अतः केचुए केचुए श्वासन करने हेतु बिल से बाहर आते हैं। अब प्रश्न नंबर छह देखिए, व्हेल तथा डॉल्फिन जल की सतह पर क्यों आती हैं? पेज नंबर 120 पर देखें। प्रश्न नंबर छह का उत्तर, व्हेल एवं डॉल्फिन जल में रहते हैं किंतु वे जल में घुली ऑक्सीजन सांस में नहीं ले सकते हैं। उन उसके पास फेफड़े होते हैं, इसलिए वे सांस लेने के लिए जल के सतह पर आते हैं। वे जैसे ही सांस छोड़ते हैं उनके नासा द्वारों से गर्म नम वायु का एक फव्वारा सा निकलता है। अब प्रश्न नंबर सात में हवा में उपस्थित गैसों के आदान प्रदान द्वारा पौधे एवं जंतु एक दूसरे की मदद किस प्रकार करते हैं, आइए इसका उत्तर जानें। पेज नंबर 120 पर देखें। हर पौधे वायुमंडल में हरे पौधे वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड तथा भूमि से जल लेते हैं एवं सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में इन कच्ची सामग्रियों से भोजन बनाते हैं। यह प्रक्रिया प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस कहलाती है। इस प्रक्रिया में वे ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं, ये उनके द्वारा वायुमंडल में मुक्त कर दी जाती है। अतः प्रकाश संश्लेषण तथा श्वसन की प्रक्रियाएं वायुमंडल में ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन बनाए रखती हैं। इससे यह भी स्पष्ट होता है कि पौधे एवं जंतु परस्पर आश्रित हैं। अब प्रश्न नंबर आठ है, हवा के कुछ उपयोगों को लिखिए। पेज नंबर 120 पर ही देखें वायु का अनुप्रयोग। इसमें पहला पॉइंट है, वायु का आवरण सूर्य से आने वाली पराबैंगनी विकिरणों के हानिकारक प्रभाव से सभी जीव सजीवों की रक्षा करता है। इसमें दूसरा पॉइंट आप लिख सकते हैं, सभी जीवों को श्वासन में ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। फिर पवन ऊर्जा का उपयोग ओसाई प्रक्रिया से भी किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, इसके अलावा नाइट्रोजन का उपयोग उर्वरक तैयार करने में किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, पंछी, चमगादड़ एवं कीट पतंगे हवा में उड़ती हैं। नेक्स्ट पॉइंट, बीजों के प्रकीर्णन एवं परागण में भी हवा मदद करती है। और आखिरी पॉइंट लिख सकते हैं आप, नाव खेने तथा ग्लाइडर उड़ाने में भी तेज हवाएं मदद करती हैं। समय की कमी के कारण आज मैं आपको सिर्फ ये प्रश्नों के उत्तर दिए हैं। अगले वीडियो में हम आगे के प्रश्नों के उत्तर हल करेंगे। तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें।